Hello, welcome to soulful kitchen. आजकल ग्रीन मटर का वैसे सीज़न नहीं है, पर फिर भी इसकी सब्ज़ी काफ़ी अच्छी लगती है खाने में। जो ड्राइड ग्रीन मटर होते हैं, जो हम सीज़न में ड्राई करके रख लेते हैं, उसे वापस से एक बार पानी में सोक कर लेना चाहिए। छः आठ घंटा सोक करने के बाद में अच्छे से, और फिर उसे हम वापस सब्ज़ी बनाने के लिए यूज़ कर सकते हैं। तो इस तरह से जो भिगाया हुआ पानी था वो मैंने निकाल दिया है, और उसके बाद में कुछ अगर मटर के दाने अगर ठीक नहीं लग रहे हों तो उन्हें हम यहाँ पे निकाल देते हैं। और इसके बाद में मैं आपको इसकी बिल्कुल ही सिंपल सी एक रेसिपी बता रही हूँ, जैसे फटाफट बनाती हूँ मैं। तो इसे पानी में डाल करके और गैस पे चढ़ा दिया है। और इसी वक्त मैं इसमें करीब एक चम्मच शक्कर और थोड़ी सी नमक, जितना इसमें सब्जी में लगने वाला है अंदाज के हिसाब से, उतना नमक डाल करके और इसे ढक करके पीछे गैस पे छोड़ देंगे। जब तक ये पकना चालू होता है तब तक हम बाकी के काम करेंगे। वटाना अलग हमने रख दिया है पकने के लिए। इससे क्या होगा कि जब तक हमारी ग्रेवी तैयार होगी तब तक वटाना भी कुछ परसेंट पक चुका होगा। तो अब एक कुकर ले लीजिए, उसमें दो चम्मच भर के तेल डालिए, खाने वाला कोई सा भी तेल जो आपको जमता हो, और उसमें राई और जीरा एक एक चम्मच भर के डालिए और साथ में डालेंगे और दो लाल मिर्चें डाल रहे हैं और हींग डालेंगे एक चुटकी और साथ में दो हरी बारीक कटी हुई मिर्चें। और प्याज हमने लिया है करीब दो प्याज मीडियम साइज़ के या एक प्याज बड़े साइज़ का आप ले सकते हो। और इसमें डाल रहे हैं आधा चम्मच हल्दी। प्याज को जलने नहीं देना है, प्याज बहुत जल्दी नीचे चिपकने लग जाता है, इसीलिए उसे बीच-बीच में चलाते भी जाएंगे और हम मसाले भी डालते जाएंगे। तो अभी हमने हल्दी डाल दी है और प्याज को हम अच्छे से चला रहे हैं। इसे गोल्डन ब्राउन होने तक हमें भूनना है। हम बारीक पेस्ट वाली ग्रेवी नहीं यूज़ कर रहे हैं, यहाँ पे हमने बारीक कटा हुआ फाइन चॉप्ड अनियन लिया है। आपके पास में चॉपर हो तो उसे भी बहुत अच्छा फाइन कट जाता है, या तो आप हाथ से भी काट सकते हैं। तो इस तरीके से प्याज को गोल्डन होने तक हमें बीच-बीच में ऐसे भुनना है। और एक टमाटर अच्छे से बारीक कटा हुआ इसमें डालेंगे। बारीक सब्जियों का ही हमें ग्रेवी बनाना है इसमें, क्योंकि मटर का जो ग्रेवी का थिकनेस है उसके लिए इन मसालों को बारीक रखना होता है। और साथ में थोड़ा हरा धनिया भी इसी वक्त डाल रहे हैं। अभी जो धनिया डलता है वो इसका ग्रेवी का टेस्ट को काफ़ी अच्छा बढ़ाता है।
और नमक डालेंगे क्योंकि टमाटर भी डाला है, नमक से टमाटर अच्छा जल्दी से पकता है तो हम नमक भी डाल रहे हैं थोड़ा सा। याद रखिए अपने नमक का हमने वटाने में भी डाल दिया है उधर, तो यहाँ पे सिर्फ ग्रेवी का नमक डालना है। और अब एक से डेढ़ चम्मच भर के धनिया पाउडर, गरम मसाला, लाल मिर्च पाउडर, ये सब डाल के इसे हल्का सा रोस्ट होने देंगे प्याज के साथ में। ये मसाले वैसे हम जब प्याज हमारा ऑलमोस्ट रेडी हो जाता है, प्याज और टमाटर का ग्रेवी, तब हम ये मसाले डालते हैं क्योंकि इन्हें हमें कम रोस्ट करना होता है। तो इस वक्त पे, इस स्टेज पे हमारा प्याज ऑलमोस्ट तैयार हो गया है, जो ग्रेवी बनने वाली है। और अब यहाँ पे थोड़ा सा आमचूर पाउडर डाल रहे हैं क्योंकि हमारा टमाटर जो है वो देसी टमाटर नहीं है, जो कि कम खट्टे होते हैं, तो इसीलिए थोड़ा आमचूर पाउडर ले रहे हैं। हमने वटाने में शक्कर डाल दी है तो नमक और शक्कर का एडजस्टमेंट इस तरह से हो जाता है। अब देख रहे हो आप, ग्रेवी ऑलमोस्ट तैयार हो गई है, ये साइड से तेल भी छोड़ने लग गई है। अब ये हमारा वटाना भी थोड़ा कुछ ट्वेंटी थर्टी परसेंट पक गया है तब तक, और अब हम इसमें डाल दे रहे हैं। इससे आ, क्या होता है कि एक तो हमारा टाइम बचता है। अगर हम ठंडे पानी से निकाल के अभी वटाने को यहाँ डालेंगे मटर को, तो वो वापस गर्म होके पकने को टाइम लेगा। प्लस हमारा इसमें पकाते हुए रहने में गर्म पानी ही था तो वो पानी बहुत जल्दी आपका ऑलमोस्ट यहाँ पे ये पाँच से दस मिनट कुकिंग टाइम सेव करता है, अगर हम इस तरह से अलग उसको पहले ही चढ़ा देते हैं तो। क्योंकि हमें काम तो करना है, अच्छा खाना भी बनाना है, पर साथ ही साथ खुद के लिए टाइम भी निकालना है। तो इस तरह से टेस्टी शानदार वाली ग्रीन मटर की ये सब्जी बनेगी। आप इस तरह से इसे डालिए कुकर में, पानी डालिए और फिर उसे कुकर में दो से तीन सीटी आने दीजिए। और फिर देखिए ये बस फाइन चॉप धनिया डालकर इस तरह से इसे सर्व कीजिए। वीडियो को लाइक शेयर कर लीजिएगा, Subscribe नहीं किया तो कीजिए और नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर दीजिएगा। Thank you.